दोस्तों, बांग्लादेश की प्रधानमंत्री को 45 मिनट के अंदर इस्तीफा देकर देश खाली करना पड़ा। दोस्तों, भारत के पड़ोसी देश में ऐसा क्या हुआ कि वहां की जनता सड़क पर उतर आई और वहां के प्रधानमंत्री शेख हसीना को अपना देश छोड़ना पड़ा। दोस्तों, इस पूरी घटना को आज की अपनी इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं। सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि इस आंदोलन का मेन रीज़न आरक्षण था। दोस्तों, आप सभी जानते होंगे कि 1971 में बांग्लादेश बना था और बांग्लादेश की आज़ादी की लड़ाई में जिन स्वतंत्रता सेनानियों ने भाग लिया था, बांग्लादेश का एक ऐसा कानून था जो उन स्वतंत्रता सेनानियों के रिश्तेदारों को वहां की सरकारी नौकरियों में 30% का आरक्षण प्रदान करता था। दोस्तों, ये कानून बांग्लादेश की आज़ादी के समय बनाया गया था, लेकिन वर्तमान में हुए आंदोलनकारियों का ये कहना है कि वहां की प्रधानमंत्री इस कानून के तहत अपने ही रिश्तेदारों, सगे संबंधियों को ही सरकारी नौकरियों में ले रही थी। दोस्तों, ये बात कितनी सच है और झूठ, इससे पहले आपको बांग्लादेश के इतिहास को समझना होगा। दोस्तों, जब 1947 में भारत और पाकिस्तान का बंटवारा हुआ था तो दो पाकिस्तान बनाए गए थे, एक पूर्वी पाकिस्तान और दूसरा पश्चिमी पाकिस्तान। लेकिन 1971 में यानी कि 1971 में पूर्वी पाकिस्तान पश्चिमी पाकिस्तान से अलग हो गया और इन्होंने अपना एक नया राष्ट्र बनाया जिसे वर्तमान में हम बांग्लादेश के नाम से जानते हैं। और दोस्तों, बांग्लादेश को आज़ादी दिलाने के लिए शेख मुजीबुर रहमान ने बहुत अहम भूमिका निभाई थी। दोस्तों, जिस तरह भारत के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी थे, ठीक इसी प्रकार से बांग्लादेश के राष्ट्रपिता शेख मुजीबुर रहमान थे। और इनकी मृत्यु के बाद इनकी बेटी शेख हसीना पिछले 20 सालों से बांग्लादेश की प्रधानमंत्री थी। दोस्तों, अब 30% आरक्षण वाले कानून की ओर चलते हैं। दोस्तों, यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको बताना चाहूँगा कि बांग्लादेश की आज़ादी के समय वहाँ कुछ लोग ऐसे भी थे जो ये नहीं चाहते थे कि बांग्लादेश एक नया राष्ट्र बने। वो यही चाहते थे कि यह राष्ट्र यानी कि पूर्वी पाकिस्तान पश्चिमी पाकिस्तान के ही अंडर में रहे, यानी वो आज़ादी के खिलाफ थे। अब ये वही वर्ग है जो इस आरक्षण वाले कानून की आड़ में शेख मुजीबुर रहमान और उनकी बेटी शेख हसीना तथा स्वतंत्रता संग्राम में शामिल उन सभी नेताओं का विरोध कर रहे हैं। दोस्तों, इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि किस तरह से बांग्लादेश के राष्ट्रपिता कहे जाने वाले शेख मुजीबुर रहमान की मूर्ति को तोड़ा जा रहा है।
दोस्तों, अब हम आपको वो बताने जा रहे हैं जिसके लिए आपने हमारी इस वीडियो को प्ले किया है। क्या बांग्लादेश के इस तख्तापलट के पीछे पाकिस्तान का हाथ है? तो दोस्तों बता दें कि बांग्लादेश में हिंसा को भड़काने का कार्य बांग्लादेश इस्लामी छात्र शिविर नामक छात्र संगठन ने किया है। दोस्तों हम आपको बता दें कि यह छात्र संगठन बांग्लादेश में प्रतिबंधित जमात ए इस्लामी संगठन की एक शाखा है। दोस्तों अब आपको यह जानना जरूरी होगा कि यह जमात ए इस्लामी संगठन बांग्लादेश में प्रतिबंधित क्यों है। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि यह जमात ए इस्लामी संगठन को पाकिस्तान की आईएसआई का समर्थन प्राप्त है और ये वही जमात ए इस्लामी संगठन है जो 1971 में बांग्लादेश की आज़ादी के आंदोलन का विरोध कर रहा था और पाकिस्तानी सेना के साथ मिलकर आंदोलनकारियों और ख़ासकर हिंदुओं का ही कत्लेआम कराया जा रहा था। दोस्तों उस समय इस संगठन के द्वारा ऐसा किया गया था और आज इसी संगठन के छात्रों ने ही वहां के प्रधानमंत्री को अपने देश से बाहर भगा दिया। दोस्तों इससे ये साबित होता है कि इस घटना के पीछे पाकिस्तान का हाथ हो सकता है। दोस्तों इस संगठन के छात्रों ने प्रधानमंत्री के आवास में घुसकर वहां खूब उत्पात मचाया। इसके चलते वहां के प्रधानमंत्री को तुरंत ही अपना देश छोड़कर भागना पड़ा। तो अब ऐसा बताया जा रहा है कि शेख हसीना अपना देश छोड़कर भारत आई हैं, लेकिन इस बात की कोई पुष्टि अभी नहीं हो पाई है। दोस्तों यहाँ पर आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि क्या दलाई लामा की तरह शेख हसीना भी भारत से शरण मांगती हैं, तो क्या भारत को शरण देना चाहिए या नहीं? इसका उत्तर आप सभी लोग सोच समझ कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों पहले ही हमने दलाई लामा को शरण देकर चीन से दुश्मनी मोल ली है। अगर हम शेख हसीना को शरण देते हैं तो बांग्लादेश की आर्मी से भी भारत दुश्मनी मोल ले सकता है। तो दोस्तों भारत की विदेश नीति बांग्लादेश के प्रति क्या रहती है, ये हमें आगे देखने को मिलेगा। आज की अपनी इस वीडियो को यहीं पर ही समाप्त करते हैं। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत मेरे प्यारे दोस्तों।